हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ height manifestation की एक और नई और अमेजिंग success story. और ये success story है सारिका की। और सारिका की एज अभी थर्टी एट ईयर की एज में है, जो कि अभी रनिंग में है। एंड उनकी हाइट पहले चार फीट आठ इंच थी एंड अभी उनकी हाइट पाँच फीट पाँच इंच है। तो ये उनकी डिज़ायर हाइट है पाँच फीट आठ इंच, जो कि उन्हें मिल चुकी है। तो मैं चाहती हूँ कि आप सब सारिका को कॉन्ग्रेचुलेट करें और ये आपके लिए बहुत बड़ा शाइन भी है, क्योंकि हाइट अगर आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं या कर रहे हैं भी तो ये आपके लिए शाइन है, क्योंकि यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं कि आपकी हाइट बहुत ही जल्दी मैनिफेस्ट होगी। अगर आप मेरे बताए हुए रूल्स के खिलाफ मतलब सॉरी, अगर मैं जो टेक्निक आपको बताती हूँ स्टेप बाय स्टेप, अगर आप उस चीज़ को फॉलो करते हो, ठीक है, तो आपकी जो height manifestation जो आप कर रहे हो वो हंड्रेड परसेंट आपको मिलेगी। आप सबके कमेंट आते हैं, बहुत से लोग मेरे जो सब्सक्राइबर होते हैं और जो बाहर के भी होते हैं, मतलब जो हमसे जुड़े हैं किसी न किसी तरह से, वो हमें जो है कमेंट करते हैं, तो मैं उनके सारे कमेंट का जवाब दूँगी। और जो लोग भी पूछ रहे थे सारे क्वेश्चन, उन सबके आंसर इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। एंड uh, पसंद आए वीडियो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए success story स्टार्ट करते हैं। तो सारिका लिखती है, हाय दी, आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मेरी डिज़ायर चीज़ें मुझे मिल चुकी है। एंड इसके लिए मैं यूनिवर्स को बहुत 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 ज़्यादा thank you बोलना चाहूँगी, क्योंकि उन्हीं की वजह से मेरी हाइट मैनिफेस्ट हो पाई है। एंड uh, मैं जब स्टार्टिंग में इस चीज़ को कर रही थी, यानी जब मैं ट्वेंटी फोर ईयर्स चौबीस साल की एज में इस चीज़ को मैं मैनिफेस्ट कर रही थी, क्योंकि मुझे लव अट्रैक्शन के बारे में पहले से ही पता था, तो मैं इस चीज़ को मैनिफेस्ट कर रही थी। तो मैं इसमें फ़ेल हो गई, असफल रही, क्योंकि मैं उस टाइम वाइब्रेशन को नहीं समझ पाई थी और ना ही जो आ, मेरे अंदर क्या चेंज होने चाहिए, मतलब मुझे किस तरह से फ़ील करना चाहिए, किस तरह से उस चीज़ को अट्रैक्ट करना चाहिए, ये नहीं पता था। बस मैं Affirmation किए जा रही थी कि मेरी हाइट पाँच फीट आठ इंच हो गई है, तो बस मैं बस ऐसे ही करती जा रही थी और मैंने उसमें फीलिंग को ऐड नहीं किया था, ना ही आ, उसमें मुझे कैसा महसूस होगा मेरी हाइट मिलने के बाद, कैसा मेरा एक्ट होगा, उन सारी चीज़ों को मैंने किया नहीं था ऐड, इसीलिए शायद मेरी हाइट नहीं बढ़ पाई थी। लेकिन अब मुझे इस बारे में पूरा पूरा इसका प्रोसेस पता चल गया और मैंने आज अपनी हाइट को मैनिफेस्ट भी कर लिया है। तो मैंने सबसे पहले जब मैं इसको स्टार्ट की, मैंने चौबीस साल की एज के बाद मैंने इसे छोड़ दिया था। फिर मैंने सोचा कि जब मैं थर्टी सेवन की एज में थी तब मैंने इसे सोचा कि चलो एक बार फिर से मैं इसको प्रैक्टिस करके देखती हूँ, ट्राई करके देखती हूँ कि शायद <clears throat> इस बार मेरी हाइट जो है बढ़ जाए, मैं इस बार सफल हो पाऊँ। हालांकि मेरी जो एज है हाइट बढ़ने की वो निकल गई थी, लेकिन फिर भी मैं चाहती थी कि मेरी हाइट बढ़ जाए।
क्योंकि मेरी हाइट बहुत कम थी तो मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशानी भी होती थी, लोगों के कमेंट सुनने पड़ते थे, तो मुझे भी बुरा लगता था। हालांकि मैं खुद से प्यार करती थी, मेरी हाइट की वजह से मुझे कभी भी, मैंने खुद को नहीं कोसा है कि मेरी हाइट कम है तो मुझे लोग बोलते हैं, तो मुझे खुद से बहुत प्यार है, पहले भी था आज भी है। तो मैं सोच ली थी कि मैं इस बार हाइट बढ़ाऊंगी हंड्रेड परसेंट। और मैंने जब यूट्यूब में देखा कि मैंने हाइट को लेकर के कहाँ पर गलती की, कहाँ पर मिस्टेक किया, क्या मुझसे गलती हुई, तो वहाँ पर मुझे पता चला कि सबसे मेन इम्पॉर्टेंट होता है अपनी वाइब्रेशन को बदलना, यानी अपने फीलिंग्स को बदलना। मतलब मैं तो फर्स्ट में पहले जब मैं, मैं अब इस चीज़ को अट्रैक्ट कर रही थी तब मैं सिर्फ उसको Affirmation दे रही थी, ना कि उस चीज़ को फील कर रही थी। लेकिन अब मैं उस सारी चीज़ों को फील करने लग गई थी जो मुझे हाइट मिलने के बाद होती। यानी मैं उस चीज़ को ऐसे एक्ट कर रही थी जैसे वो हाइट मेरे पास ऑलरेडी है। जब मैं चलती थी तो लोगों के बीच अपना जो है सर ऊंचा करके, मतलब गर्दन को ऊंचा करके मैं ऐसे चलती थी जैसे मेरी हाइट बढ़ चुकी है और लोग मुझसे छोटे हैं, मैं हाइटेड हूँ। तो लड़कियों के लिए पाँच फीट आठ इंच बहुत होता है। तो मैंने उस चीज़ को फ़ील किया कि मेरी हाइट पाँच फीट आठ इंच हो चुकी है और मैं चल रही हूँ तो लोग मुझसे छोटे लग रहे हैं। और सच में मैं ऐसे चलती थी जैसे मेरी हाइट बढ़ गई है, बढ़ गई है, मतलब ऑलरेडी बढ़ गई है, ऐसा ही मैं देखती थी। मतलब उस चीज़ को विजुलाइज़ करती थी, एक्ट करती थी। और मैं साथ ही मैं अपने आप को ये भी बोलती थी कि मेरी हाइट तो हो गई है पाँच फीट आठ इंच। तो मैंने इस चीज़ को लगभग लगभग दो महीने किया और उसके बाद मैंने इसे छोड़ दिया यूनिवर्स पर कि अब जो होगा देखा जाएगा, यूनिवर्स करेंगे जो भी करना है। और फिर मैं अपने काम वाम में लग गई क्योंकि मेरी शादी भी हो गई थी, बच्चे भी हो गए थे। तो मैं हाइट के ही पीछे नहीं पड़ी थी, मैं अपना सारा काम कर रही थी इधर उधर का। फिर एक दिन मैंने देखा कि मेरे जो फ्रेंड वगैरह हैं, जो मेरे रिलेटिव के हैं, जो आ, मेरे ससुराल वाले हैं, उन लोग मुझे कमेंट करने लगे कि आजकल तुम्हारी हाइट बढ़ी बढ़ी लग रही है। तो वहाँ से मुझे लगा कि हाँ शायद बढ़ी होगी या मैंने हील्स पहना है शायद उसकी वजह से दिख रहा होगा। तो फिर उसके बाद मैंने उसको ज़्यादा नोटिस नहीं किया। फिर उसके बाद मैंने आ, थोड़ी दिन और बीत गए, मैंने उतना नोटिस नहीं किया था। फिर मेरी हाइट सच में बढ़ने लग गई थी और मुझे भी लग रहा था कि मेरी हाइट बढ़ी है, लेकिन मुझे नहीं पता था सच में मेरी हाइट पाँच फीट आठ इंच बढ़ जाएगी। लेकिन सच में मैजिकल हो गया, मेरी हाइट कुछ दिनों बाद पाँच फीट आठ इंच करेक्ट हो गई। मैंने इस चीज़ को नोटिस किया और मापा भी कि जा कर के मैं एक बार ट्राई करूँ, मैं आज इसको माप लूँ तभी मुझे चैन आएगा। तो इस तरह से मैंने अपनी हाइट को मापा तो वहाँ पर मुझे पता चला कि मेरी हाइट एग्जैक्ट पाँच फीट आठ इंच हो गई है। और सच में मैं इतना खुश थी, इतना खुश थी कि उस दिन तो जाने ही दो, मतलब मैं अपनी फैमिली के साथ इतना मतलब खुश थी, सभी लोग भी मतलब खुश थे। ऐसी बात नहीं है कि मैं ही खुश थी, सब खुश थे।
कि तुम्हारी हाइट इतनी ज़्यादा मैनिफेस्ट मतलब जो है बढ़ गई है तो क्या की हो। तो मैंने बस उसको इतना ही बोला, सभी लोगों को बिलीफ सिस्टम के दम पर यूनिवर्स मेरा साथ है, भगवान के ऊपर अगर हमारा बिलीफ होता है तो वो चीज़ हमें हंड्रेड परसेंट मिलती है। तो यही चीज़ें मैंने सबको बोली और उन्होंने भी कहा कि हाँ क्या प्रोसेस की हो, क्या चीज़ है, हमें भी बताओ। तो ऐसा नहीं है कि मैं खुद के लिए मैं सोचूं, स्वार्थी नहीं हूँ मैं। <laughs> मतलब मैंने सबको बताया एक एक चीज़ कि मैंने ऐसा ऐसा किया है, अगर आप कोई चीज़ मांगना चाहते हो तो बिल्कुल ऐसी प्रोसेस करो। तो सब लोग बहुत खुश हुए और बोले भी कि हाँ तुम सही बोल रही हो और हमने तो देख भी लिया प्रूफ के साथ, तो हमें और किस बात की चिंता। तो उन लोग भी अपनी अपनी मनपसंद चीज़ों को मांगने लगे यूनिवर्स से। और आज मैं इतनी खुश हूँ कि मैं बता नहीं सकती कि मेरी हाइट चार फीट आठ इंच से पाँच फीट आठ इंच हो गई है, क्योंकि अड़तीस की एज में लोगों को, डॉक्टर्स को या फिर कहूँ तो मतलब हर किसी को इम्पॉसिबल लगे, लेकिन ये चीज़ मेरे साथ हुई है। तो इसीलिए मैं जा मैं चाहती हूँ कि ये success story सभी के साथ शेयर करूँ, क्योंकि <clears throat> जो लोग हाइट को मैनिफेस्ट करना चाहते थे, मैं मतलब जैसा मैं चाहती थी वैसे ही सभी लोग चाहते हैं, तो उनको भी ये स्टोरी जो है बिलीव दिलाए, उनको भी अपनी डिज़ायर चीज़ मिले। तो सबसे मैं यही कहना चाहूँगी कि हिम्मत मत हारिए, भगवान आपके साथ है, यूनिवर्स आपके साथ है। आप जिस भी भगवान को मानते हो उसको पूरे बिलीव के साथ कहो, मांगो और अपने आप को उस चीज़ के लिए फ़ील करो। मतलब जो आप चाहते हो उसको अपने फीलिंग को दिखाओ कि आप क्या चाहते हो, कितना आपकी जो फीलिंग है उस चीज़ को पाने के लिए है। तो अगर आपने अपनी फीलिंग को बदला तो हर एक चीज़ आपको मिल जाएगी। Thank you, thank you, thank you. तो आपने देखा किस तरह से सारिका ने अपनी हाइट को मैनिफेस्ट किया है, बहुत ईजिली तरीके से। बस उन्होंने अपनी वाइब्रेशन को बदली, बस अपनी फीलिंग को बदली और कुछ नहीं। तो जब आपने अपनी फीलिंग को बदलते हो, अपनी वाइब्रेशन को बदलते हो, तो आपकी चीज़ें जल्दी से मैनिफेस्ट होने लगती है और जो आप चाहते हो वो आपको ईज़िली मिलने लगता है। तो आपको करना कुछ नहीं है, बस अपनी फीलिंग को बदलिए। सिर्फ आप Affirmation बोलेंगे तो आपकी हाइट मिलना शायद ही होगा, या वो भी काम करता है, मैं ऐसा नहीं बोलती कि नहीं करता है। <clears throat> देखो मेरा साथ ही कई बार ऐसा हुआ है कि मैं सिर्फ Affirmation बोलती हूँ तो भी हो जाता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन किसी भी चीज़ को अगर आप फीलिंग के साथ ऐड करोगे तो वो जल्दी से और अट्रैक्ट होने लगेगी आपकी ओर, ठीक है। मतलब आप वाइब्रेशन के साथ अगर बोलते हो, मान लो अब आपको कोई अपनी मनपसंद चीज़ें सोचो, ठीक है, चीज़ें सोचो, लाइक जैसे मुझे आइसक्रीम खाना है, ठीक है, तो अगर मैं उसको बोलती हूँ कि नॉर्मली सी कि मुझे आइसक्रीम खाना है, मुझे आइसक्रीम खाना है, तो इतना ही मैं बोलूँगी तो वो चीज़ें हालांकि कभी मुझे अचानक से मिल जाएगा ये तो है, लेकिन अगर मैं उस चीज़ को फ़ील के साथ बोलूँ, वाह उसका टेस्ट कितना लाजवाब होता है, मुझे किस तरह से आइसक्रीम खाना है, तो सच में वाह, कहीं से भी मुझे मिल जाए मिल जाए, बस मैं उस चीज़ को खा लूँ और उस चीज़ को मैं फ़ील भी करूँ कि खाने पर ऐसा लगता है, तो वो चीज़ जल्दी ही मैनिफेस्ट होगी। मुझे कहीं ना कहीं वो चीज़ दिख जाएगी, कोई मेरे फ्रेंड लोग, कोई मेरे रिलेशन के लोग, कोई मेरे घर के ही लोग ले आएंगे अचानक से। तो ये चीज़ होती है, ठीक है। आप इसी चीज़ को फ़ील करो, हमेशा जानो, मतलब वाइब्रेशन जहाँ पर आप बदलते हो, फीलिंग को बदलते हो, तो आपकी चीज़ें जल्दी ही मैनिफेस्ट होने लगती है। आप जो चाहते हो वही चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट होने लगती है। तो बस आप इस चीज़ को हमेशा फॉलो करो कि Affirmation बोलने के साथ अपनी फीलिंग को हमेशा ध्यान में रखना, ठीक है। तो जब तक आपकी फीलिंग उस चीज़ के फीलिंग से मैच नहीं करेगी, उस चीज़ से मैच नहीं करेगी, तो वो चीज़ें थोड़ा लेट में मैनिफेस्ट होगी, है ना। तो अगर आपको जल्दी मैनिफेस्ट करना है किसी चीज़ को तो आपको फील ऐड करना होगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट कि आप अपने बिलीफ सिस्टम को कमज़ोर मत होने देना, हमेशा स्ट्रॉन्ग रखना और खुद से प्यार करना। कभी भी खुद को दोष मत देना कि मेरी जो हाइट कम है या मैं मोटी हूँ या सुंदर नहीं हूँ, ऐसा कुछ नहीं बोलना है। बस जैसी हूँ मैं बहुत अच्छी हूँ, मैं अपने लिए फ़िट हूँ, बस इतना बोलना है। तो खुद से प्यार करोगे ना तो यूनिवर्स क्या सारा ब्रह्मांड, सारी कायनात आपको प्यार करने में लग जाएगी, ठीक है। तो अगर आपको कुछ भी पूछना हो, कुछ भी जाना हो, प्लीज़ मुझे बेझिझक कमेंट करना, मैं आपके सारे कमेंट का जवाब दूंगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर लेना, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। ओके फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक tata, bye bye, love you.